पिछले अध्ययन में हमने वायुमंडल की संरचना तापमान के वितरण के अनुसार देखी थी। वायुमंडलीय संरचना के अध्ययन के कुछ और भी आधार हैं जिनका पिछली बार जिक्र किया गया था। इन आधारों पर वायुमंडलीय संरचना को, को हम आज लेंगे। वायुमंडलीय संरचना में ऐसा पहला आधार है वायुमंडलीय संगठन कि वायुमंडल किन किन प्रकार की गैसों से बना है, उसकी उसके अनुसार भी वायुमंडल में परिवर्तनशीलता पाई जाती है। तो इस आधार पर हम वायुमंडल को दो वर्गों में बांटते हैं, एक है सममंडल और एक है विषम मंडल। सममंडल की ऊंचाई धरातल से करीब 90 किलोमीटर तक है। पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल में जो टर्बुलेंट मिक्सिंग होती है, डिस्टर्बेंस के कारण जो वायुमंडल में वायुमंडल की गैसों में मिश्रण पाया जाता है, उसके कारण संपूर्ण सममंडल में एक जैसा एक समान रासायनिक संरचना वितरित हो जाती है। न्यूनाधिक समान रासायनिक संगठन दिखाई पड़ने लगता है, जिसके मुख्य तत्व नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि गैसें हैं। तो ये वायुमंडल का निचला हिस्सा सममंडल कहलाता है। इसके ऊपर करीब 90 किलोमीटर की ऊंचाई से शुरू होकर ऊपर की ओर जो वायुमंडल का हिस्सा है उसे उसमें वायुमंडल में टर्बुलेंट मिक्सिंग या डिस्टर्बेंस के कारण होने वाली जो मिश्रण है वो इतना नहीं हो पाता, क्योंकि विक्षोभ वगैरह जो हैं, संवहनीय धाराएं हैं जो वो ऊपरी वायुमंडल में पहुंच नहीं पाती हैं। इसलिए वायुमंडल के इस हिस्से में वायुमंडल का जो रासायनिक संगठन है वो एक समान नहीं हो पाता है। इस इस वायुमंडल के इस हिस्से में विभिन्न गैस के परमाणु तथा अणु अलग अलग परतों में व्यवस्थित हुए दिखाई पड़ते हैं। इस मंडल की निम्नतम परत में भारी अणु यानी कि मॉलिक्यूल्स गैस के अणु होते हैं और ऊपरी परत में हल्के परमाणु या एटम्स पाए जाते हैं। तो इस आधार पर इसको चार भागों में बांट सकते हैं विषम मंडल को। शुरू के 90 से करीब 200 किलोमीटर की ऊंचाई तक आणविक नाइट्रोजन की परत है। आणविक नाइट्रोजन मतलब नाइट्रोजन के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो पाए, उनकी अधिकता पाई जाती है। लेकिन 200 से करीब 1100 किलोमीटर की ऊंचाई पर आणविक नाइट्रोजन की परत पाई जाती है। आणविक आणविक नहीं है, ये परमाणविक नाइट्रोजन की परत पाई जाती है। फिर 1125 से 3540 किलोमीटर की ऊंचाई पर हीलियम परमाणुओं से बनी परत मिलती है और 3540 से करीब 9600 किलोमीटर की ऊंचाई तक परमाणविक हाइड्रोजन की परत मिलती है। तो अलग अलग प्रकार स्वरूप वाली गैस परमाणविक या आणविक या हल्की या भारी इन अलग अलग ऊंचाई पर पाई जाएगी, देखी जाएगी। दूसरा जो आधार है, रासायनिक प्रक्रियाओं के आधार पर वायुमंडल की संरचना। वायुमंडल का एक भाग ऐसा भी है जहाँ सौर विकिरण के कारण कुछ विशिष्ट रासायनिक प्रभाव उत्पन्न होते हैं। सूर्य विकिरण कुछ रासायनिक गतिविधियों को उत्पन्न करती है, इसलिए इसे रसायन मंडल या कीमोस्फीयर कहा जाता है। इस मंडल की ऊंचाई क्षोभ सीमा यानी जहाँ क्षोभ मंडल खत्म होता है वहाँ से लेकर 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक है, उतनी ऊंचाई में यह मंडल पाया जाता है। यह मंडल सममंडल तथा विषमंडल दोनों पर व्याप्त है, यानी कि दोनों मंडलों को समाये हुए है, आंशिक रूप से दोनों को ओवरलैप करता है। इस प्रदेश में सघन रासायनिक प्रतिक्रियाएँ घटित होती हैं जिसमें ऑक्सीजन की मुख्य भूमिका रहती है। ऑक्सीजन गैस की ऑक्सीजन गैस की मौजूदगी से यह परत अपना विशेष स्वरूप ग्रहण करती है। अत्यंत लघु तरंगों वाली जो पराबैंगनी सौर विकिरण है, ऑक्सीजन के अणुओं से मिलकर प्रकाश रासायनिक विखंडन कर देती है उन ऑक्सीजन के अणुओं को। ऐसे विखंडित ऑक्सीजन के जो अणु हैं जो परमाणु के रूप में टूट चुके होते हैं, वो आपस में जुड़कर आपस में जुड़कर फिर से आणविक ऑक्सीजन का निर्माण कर देते हैं। यानी कि पराबैंगनी विकिरणों की मौजूदगी, पराबैंगनी विकिरणों की मौजूदगी में जो ऑक्सीजन के अणु या मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के परमाणुओं में टूटे थे, वो ऑक्सीजन के परमाणु वापस जुड़कर ऑक्सीजन के अणु बनाते रहते हैं। तो ऐसी है ना चक्रीय रूप में ये प्रतिक्रिया प्रक्रिया चलती रहती है और इसी प्रक्रिया के दौरान ओजोन गैस का भी निर्माण होता है। ऑक्सीजन का एक परमाणु ऑक्सीजन के अणु से मिलकर ओजोन गैस को बनाता है। ओजोन गैस भी पराबैंगनी विकिरणों की मौजूदगी में टूटती रहती है वापस ऑक्सीजन के अणुओं और परमाणुओं में। इस प्रकार से एक है ना अंतर संबंधित प्रारूप रासायनिक प्रक्रियाओं का इस प्रदेश में पाया जाता है।
वायुमंडल के निचले भाग में करीब 60 किलोमीटर की ऊंचाई पर आणविक ऑक्सीजन परमाणविक ऑक्सीजन से टकराकर ओजोन गैस बनाती है। आणविक ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीजन का जो मॉलिक्यूल है O2 और परमाणविक ऑक्सीजन यानी कि O2 जब दो O प्लस O दो अणुओं में टूट जाती है, किसकी मौजूदगी में? पराबैंगनी विकिरणों की मौजूदगी में। तो एक परमाणु ऑक्सीजन का एक ऑक्सीजन के अणु या मॉलिक्यूल से मिलकर ओजोन गैस को, को निर्मित करता है। तो ये ओजोन गैस फिर वापस टूटती रहती है, जैसा अभी हमने देखा था, वापस ऑक्सीजन के परमाणु और अणुओं में टूटती रहती है। तो ऐसे ऑक्सीजन की मौजूदगी में वायुमंडल के इस हिस्से में ये प्रतिक्रियाएं चलती रहती हैं। निचले वायुमंडल का स्वरूप सघन है। ऑक्सीजन के अणुओं एवं परमाणुओं में टकराव की यहाँ अधिक संभावना रहती है। ऊपरी वायुमंडल में ऑक्सीजन भी कम है, ऑक्सीजन की सघनता कम है, लेकिन निचले वायुमंडल में ऑक्सीजन की सघनता अधिक होने से ऑक्सीजन के अणुओं और परमाणुओं में टकराव की अधिक संभावना रहती है और इसलिए वहाँ ओजोन का निर्माण होता रहता, रहता है। तो ये ओजोन की ऐसी परत को ओजोन मंडल कहा जाता है, जहाँ ओजोन उत्पन्न होती रहती है, ओजोन टूटती भी रहती है, उत्पन्न भी होती रहती है। तो ओजोन मंडल वायुमंडल के करीब 15-20 किलोमीटर की ऊंचाई से 50-60 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच में है और यहाँ ओजोन निर्माण की प्रक्रिया सघन रूप से घटित होती रहती है। इसी रसायन मंडल में रात में वायु दीप्ति की प्रक्रिया पाई जाती है, जिसको एयर ग्लो कहा जाता है। परमाणुओं के पुनर्संयोजन सौर विकिरण द्वारा उत्प्रेरित, दिन में सौर विकिरण के द्वारा जो एक्साइटेड उत्प्रेरित ऑक्सीजन या नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, सोडियम के जो परमाणु हैं और अणु हैं, उनके बीच प्रतिक्रिया उत्पन्न होती है। कई अणु तथा परमाणु जिन्हें दिन में सौर विकिरण के प्रकाश ने आयनीकृत कर दिया था तथा प्रकाश रूप से असंबंधित कर दिया था, प्रकाश की मौजूदगी में जो टूट गए थे, रात के समय वो पुनः संयोजित होते हैं। और जब दो ऐसे कण या रासायनिक तत्व आपस में मिलते हैं तो उनमें से ऊर्जा बाहर निकलती है, ऊर्जा बाहर निकलती है तो रोशनी उत्पन्न होती है, जिसे वायु दीप्ति कहा जाता है। तो रात के समय ये दिखाई पड़ती है रसायन मंडल में भी। तो वायु दीप्ति की या एयर ग्लो की प्रक्रिया है। वायु दीप्ति के दो अधिकतम रंग जो है, चमकीले रंग, वो लाल और हरे हैं। लाल रंग ऑक्सीजन के परमाणुओं के जटिल प्रतिक्रियाओं द्वारा ऑक्सीजन अणुओं के रूप में पुनः संयोजन से उत्पन्न होते हैं और हरा रंग ज़्यादा ऊंचाई पर करीब 90 किलोमीटर की ऊंचाई पर ऑक्सीजन परमाणुओं के आपस में जुड़ने से पैदा होता है। तो अलग अलग आवृत्ति की सौर विकिरणों की मौजूदगी में दिन में ऑक्सीजन के जो जो कण है वो अलग अलग मात्रा में ऊर्जा को ग्रहण करके <clears throat> टूट जाते हैं और उसी मात्रा में ऊर्जा को फिर वो वापस बाहर निकालते हुए संयोजित होते हैं। तो अलग अलग ऊंचाइयों पर इस प्रकार अलग अलग रंग की वायु दीप्ति या एयर ग्लो उत्पन्न होती है। वायुमंडल का एक हिस्सा है सौर विकिरण द्वारा आयनीकरण के आधार पर जो परत वायुमंडल की हम पहचान सकते हैं। सौर विकिरण द्वारा उत्पन्न आयनीकरण या ionisation के आधार पर जो परत बनती है उसे आयनोस्फीयर या आयन मंडल कहा जाता है। आयन मंडल सामान्यतः 80 किलोमीटर से ऊपर वायुमंडलीय परतों को कहा जाता है, 80 किलोमीटर से ऊपर की ओर। लेकिन कभी कभी कुछ लोग उच्च इलेक्ट्रॉन घनत्व के प्रदेश जो हैं 100 से 300 किलोमीटर की ऊंचाई पर, उनके लिए भी इस शब्द का यूज़ करते हैं आयन मंडल का। उच्च वायुमंडल में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के अणु सूर्य की एक्सरे, गामा किरणें तथा सबसे छोटी पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेते हैं। ऊर्जा के इस निवेश से गैस के अणु अपने नकारात्मक आवेश वाले इलेक्ट्रॉनों को खोकर धनात्मक आवेश वाले अणु, जिन्हें हम आयन कहते हैं, जिन्हें धनात्मक आयन, क्योंकि उनका इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया तो ऐसे परमाणु अब धनात्मक आवेश की अधिकता हो जाती है उनमें, ऐसे धनात्मक आवेश वाले परमाणुओं को फिर आयन कहा जाता है, तो आयन में बदल जाते हैं। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन परमाणुओं से निकले इलेक्ट्रॉन विद्युत आवेश के रूप में मुक्त रूप से वायुमंडल में घूमते हैं और इस क्षेत्र में एक उच्च विद्युत संचालकता को विकसित कर देते हैं। यह विद्युत संचालकता उच्च वायुमंडल द्वारा रेडियो तरंगों के परावर्तन हेतु जिम्मेदार है। रेडियो तरंगों को वापस पृथ्वी की ओर रिफ्लेक्ट करने में है। इस विद्युत संचालकता की विशेषता वाली वायुमंडलीय परतें की भूमि की भूमिका केंद्रीय होती है। ऐसी कई परतों को हम गिना सकते हैं। पहली है डी परत, जिसकी ऊंचाई 60 से करीब 100 किलोमीटर के बीच में है और ओजोन मंडल के ठीक ऊपर की ओर स्थित है। सौर विकिरणों के कारण ऑक्सीजन के अणु परमाणविक ऑक्सीजन में टूट जाते हैं और इस परत में ऐसा परमाणविक ऑक्सीजन की अधिकता होती है। ये दीर्घ रेडियो तरंगों का ही परावर्तन रिफ्लेक्शन करने वाली परत है। मध्यम व लघु तरंगों को यह अवशोषित कर लेती है और केवल दिन में ही यह परत पाई जाती है। अगली परत है ई परत। इसको इसके खोजने वाले के नाम पर केनेली हैवीसाइड परत भी कहा जाता है। सौर विकिरण के एक्सरे किरणों के अवशोषण के कारण नाइट्रोजन के कण, नाइट्रोजन के जो अणु हैं वो आयनीकृत हो जाते हैं। इस परत की ऊंचाई 90 से 130 किलोमीटर है और ये परत मध्यम व दीर्घ जो सौर विकिरणों की तरंगों को धरातल की ओर परावर्तित करती है है ना, मध्यम और अधिक लंबाई की जो वेवलेंथ की जो विकिरणें हैं, और ये भी परत दिन में ही पाई जाती है। एक परत है जिसे असतत ई परत बोलते हैं, स्पोरेडिक, कभी कभी पाई जाती है, हमेशा नहीं रहती। करीब सौ, एक सौ दस किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है और विशेष दशाओं में ही उत्पन्न होती है, हमेशा नहीं रहती है और अत्यंत छोटी रेडियो तरंगों को ही परावर्तित करती है और ये परत भी दिन के समय ही कार्य करती है। एक परत है जिसे ई टू परत कहते हैं। ये परत भी ई परत के ऊपर करीब डेढ़ सौ किलोमीटर की ऊंचाई पर देखी जाती है। एफ परत, इस परत इस परत की ऊंचाई डेढ़ सौ किलोमीटर से तीन सौ अस्सी किलोमीटर है। इसे खोजने वाले के नाम पर एपलटन परत भी कहा जाता है। सौर विकिरणों के अवशोषण से उत्पन्न ऑक्सीजन के धनात्मक आवेश वाले आयनों की यहाँ मौजूदगी होती है। इस परत में दैनिक तथा मौसमी परिवर्तनशीलता दिन में मतलब दिन और रात में, सर्दी और गर्मी में इसमें परिवर्तनशीलता देखी जाती है। दिन में यह परत दो हिस्सों में टूट जाती है, एफ वन एफ टू परत में। मध्यम तथा लंबी वेवलेंथ वाली तरंगों को धरातल की ओर परावर्तित करने में एफ परत की केंद्रीय भूमिका है।
फिर जी परत है जो 400 किलोमीटर या इससे अधिक ऊंचाई पर मिलती है और सूरज की पराबैंगनी विकिरणों से नाइट्रोजन के परमाणुओं की अंतर प्रक्रिया के कारण जो मुक्त इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होते हैं, उनकी अधिकता का प्रदेश या परत है यह। यहाँ से हालांकि किसी प्रकार के रेडियो तरंगों का परावर्तन नहीं हो पाता है, नहीं होता है।